हे गाइस, जय हिंद। सो पूरी हिस्ट्री के टॉप 50 क्वेश्चंस हम देखने वाले हैं जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि देखिए GK तो बहुत वास्ट है, जितना आप पढ़ेंगे उतना कम, बट ऐसे कुछ सब्जेक्ट्स जैसे कि reasoning, current affairs, mental aptitude, ठीक है, quantitative aptitude, numerical aptitude, commercial maths और बेसिक Computer, ये सारे सब्जेक्ट्स आपके स्कोरिंग सब्जेक्ट्स हैं, तो छोड़ना नहीं है। पूरा पूरा निचोड़ हमने अपनी Ebook में दे रखा है। देखिए प्लेलिस्ट में बहुत सारी क्लासेस हैं प्रैक्टिस के लिए आपके लिए, वहाँ से आपका कंटेंट हो जाएगा। लेकिन जो आपका पैटर्न है, ठीक है, जो आपके तरीके हैं, किस तरीके से आपको करना है, जो आपके अप्रोचेस हैं, टाइम सेविंग अप्रोचेस हैं, हर एक क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो हमने इस Ebook में कवर कर रखा है। कम समय में आपको ज़्यादा बेनिफिट देगी, इस तरीके से हमने इस Ebook को बनाया हुआ है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ज़्यादा देर ना करें। अगर आपका कल भी एग्जाम है और आज भी अगर आप इस Ebook को ले लेते हैं, अगर आपके एंट्रेंस एग्जाम में ये सारे सब्जेक्ट्स आ रहे हैं तो मज़ा आ जाएगी, ये बात तो तय है। स्टार्ट करते हैं, बाकी आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक वगैरह देख के आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं और आपको चीज़ें मिल जाएंगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है कालीबंगन इज़ इन। तो कालीबंगन जो है आपका, ये किस शहर में आपको देखने को मिलता है, किस स्टेट में आपको देखने को मिलता है? गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या मध्य प्रदेश? करेक्ट आंसर आपका बनेगा राजस्थान। पीछे हम कई बार इस क्वेश्चन को कर सकें, कर चुके हैं और अगेन मैंने आपके सामने ये क्वेश्चन रखा है क्योंकि इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बैटल ऑफ बक्सर। मैंने जब भी आपको हिस्ट्री के क्वेश्चंस करवाए हैं तो बोला है कि भाई बैटल ऑफ बक्सर और बैटल ऑफ प्लेसे, ये दो बैटल तो मतलब आपको रट ही लेने हैं, एक ना एक बैटल टपक ही जाता है इसमें से। तो बैटल ऑफ प्लेसे 1757 है और वहीं अगर हम बैटल ऑफ बक्सर की बात करें 1764 ईयर आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, ये कब लड़ा गया? तो third battle of Panipat, first battle of Panipat, second battle of Panipat कब लड़ा गया और किन किन के बीच में लड़ा गया, ठीक है, किस किस के बीच में लड़ा गया ये भी आपको पता होना चाहिए। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत यहाँ पे 1761 करेक्ट आंसर बनेगा, option A is the right answer. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फ्रेंच रिवॉल्यूशन की डेट पूछी गई है। फ्रेंच रिवॉल्यूशन की डेट, तो यहाँ पे आपको याद रखना है 1789 से फ्रेंच रिवॉल्यूशन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, 1789 से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। वाइट रिवॉल्यूशन जो है वो आपका किससे रिलेटेड है? मिल्क से, कॉटन से, पीजन से या फिर एजुकेशन से?
तो वाइट रिवॉल्यूशन, ग्रे रिवॉल्यूशन और ग्रीन रिवॉल्यूशन, ठीक है, और कई सारे ऐसे रिवॉल्यूशंस हैं हमने पीछे कर भी रखे हैं कवर। यहाँ पे अगर हम बात करें वाइट रिवॉल्यूशन आपका मिल्क से रिलेटेड है, ध्यान रखना है, डेयरी प्रोडक्ट से रिलेटेड है, ठीक है, डेयरी प्रोडक्ट्स। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Qutubuddin Aibak was the founder of. Qutubuddin जो है वो किस डायनेस्टी के, किस वंश के संस्थापक थे? तो आप सभी को पता होगा, योर स्लेव वंश, ठीक है, गुलाम वंश, स्लेव डायनेस्टी के संस्थापक थे कुतुबुद्दीन ऐबक। ऐसे ही आपको खिलजी डायनेस्टी के संस्थापक, है ना, और जो आपका तुगलक डायनेस्टी, सैयद डायनेस्टी के भी संस्थापक आपको पता होने चाहिए। Razia Sultana was the daughter of, Razia Sultana जो है वो किसकी पुत्री थी? अकबर, इल्तुतमिश, शाहजहां या फिर औरंगजेब। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि पूरी हिस्ट्री का निचोड़ हमने इसमें आपको टॉप 50 क्वेश्चंस में करवाने की कोशिश की है, तो ये जो आपके लिए हमने एक इनिशिएटिव कर रहे हैं उसको सपोर्ट ज़रूर करिए, अपने सभी फ्रेंड्स के बीच में शेयर करिए, क्योंकि जब आप लोगों का रिस्पॉन्स आता है तभी हमको आगे भी मज़ा आती है कि हाँ बच्चे पढ़ना चाहते हैं, बच्चों को चीज़ें पसंद आ रही हैं, बच्चे करना चाहते हैं, कुछ मेहनत करना चाहते हैं, तो हम आपको और अच्छे से फिर चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। तो ध्यान रखेंगे, क्लास अगर पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करिए अपने सभी फ्रेंड्स कलीग्स के बीच में। तो Razia Sultana was the daughter of, याद रखना है इल्तुतमिश आपका करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट पे चलते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा, Mahavira was the dash Tirthankara, मतलब कि महावीरा जो है वो किस नंबर के तीर्थंकर थे? उन्नीसवें, पहले, दसवें या फिर चौबीसवें? Correct answer option D, twenty fourth तीर्थंकर थे महावीरा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछ रहा है कि Chinese traveller Hiuen Tsang visited India during which king's rule. जो चाइनीज ट्रैवलर था ह्यूएन सैंग इनका नाम था, वो उन्होंने भारत कब विजिट किया, किसके शासनकाल के दौरान, किसके रूल के दौरान? तो अशोक, जहांगीर, हर्षवर्धन या फिर चंद्रगुप्त मौर्य। तो ह्यूएन सैंग जो है ये आपका एच एच याद रखेंगे आप, एच से ह्यूएन सैंग, एच से हर्षवर्धन। तो हर्षवर्धन जी के टाइम पे इन्होंने विजिट किया था इंडिया में ह्यूएन सैंग ने, ठीक है। ट्रिक मैंने आपको बता दी, एच एच दोनों में कॉमन है, याद कर सकते हैं आप बहुत ईजिली। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Alberuni came from which country. Alberuni जो है वो किस कंट्री से आया था?
पाकिस्तान, इंडिया, यूरोप या फिर उज्बेकिस्तान। करेक्ट आंसर बनेगा आपका उज्बेकिस्तान, ध्यान रखेंगे। Next question, market control policy introduced by, तो मार्केट कंट्रोल पॉलिसी जो है ये किसके द्वारा इंट्रोड्यूस की गई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक और आपका है ऑप्शन औरंगजेब और है अलाउद्दीन खिलजी या फिर इल्तुतमिश। सो करेक्ट ऑप्शन आपका बनेगा option number C, that is Alauddin Khilji के द्वारा जिस पॉलिसी को लाया गया था, जिसका नाम था मार्केट कंट्रोल पॉलिसी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम्पी जो आपको देखने को मिलता है ये किस स्टेट में है? हम्पी, तो हम्पी जो है आपका कर्नाटक राज्य में है, याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, first Bhakti movement organised by Nanak ji, Meera ji, Ramdas ji या रामानुजाचार्य जी। तो किस के द्वारा यहाँ पे, किसके द्वारा यहाँ पे आपको फर्स्ट भक्ति मूवमेंट ऑर्गेनाइज किया गया था? Correct answer is option D Ramanujacharya के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन डी रामानुजाचार्य जी के द्वारा फर्स्ट भक्ति मूवमेंट ऑर्गेनाइज किया गया था। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। आरमबाग वॉज बिल्ट बाय, तो आरमबाग जो है ये किसके द्वारा बनाया गया था? बाबर, आसफुद्दौला, जहांगीर या फिर गियासुद्दीन तुगलक। करेक्ट आंसर आपका बनेगा ऑप्शन ए बाबर के द्वारा ये आरमबाग बनाया गया था, बाबर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं, which of the following transferred the capital from Dhaka Bangladesh to Murshidabad. निम्न में से किसने जो कैपिटल है ढाका बांग्लादेश की उसको मुर्शिदाबाद ट्रांसफ़र कर दिया था? तो मुर्शिदाबाद में आपको मुर्शिद दिख रहा है, मुर्शिद, और ऑप्शन ए में भी आपको मुर्शिद दिख रहा है। इसका मतलब बिना सोचे समझे आप ऑप्शन ए के साथ जा सकते हैं और याद रख सकते हैं कि मुर्शिदाबाद जो ट्रांसफ़र की थी कैपिटल वो कौन था? मुर्शिद कुली खान थे, ठीक है। Option A is the right answer. आगे बढ़ते हैं फिलहाल के लिए हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि begins with treaty of Surat, इसमें से कौन सा अच्छा first Anglo Maratha war, second Anglo Maratha war, third Anglo Maratha war या फोर्थ एंग्लो मराठा वॉर, इस तरीके से ऑप्शंस हैं, ठीक है। तो इसमें यह पूछा गया कि ट्रीटी ऑफ सूरत के साथ कौन सा जो वॉर है वो शुरू हुआ। तो यहाँ पे ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। Option A first Anglo Maratha war treaty of Surat के साथ शुरू हुआ। आप लोगों के लिए होमवर्क है, ट्रीटी ऑफ सूरत कब हुई थी, किस ईयर में, कमेंट बॉक्स में छापना है आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Meghdoot was written by, easy सा क्वेश्चन है, रामदास, सूरदास, कालिदास या तुलसीदास। तो यहाँ पे रामदास जी, सूरदास जी, कालिदास जी या फिर तुलसीदास जी, किसके द्वारा लिखी गई है मेघदूत? ध्यान रखना है ऑप्शन सी कालिदास जी के द्वारा मेघदूत लिखी गई है।
आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Akbar was crowned at the age of, Akbar was crowned at the age of, तो ध्यान रखना है चौदह साल की उम्र में इनको ताज पहनाया गया था, ठीक है। Option D is the right answer. Next question, अगला क्वेश्चन हमारा हमारी स्क्रीन पर ये रहा। Prabhavati was the daughter of, Prabhavati किसकी डॉटर थी इसमें से? चंद्रगुप्त फर्स्ट की, चंद्रगुप्त सेकंड की, अकबर की या फिर जहांगीर की? तो प्रभावती चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त सेकंड की डॉक्टर थी, डॉटर थी, याद रखना है, ठीक है, डॉक्टर नहीं डॉटर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अशोका के धम्मा के बारे में यहाँ पे कुछ आपके सामने चीज़ें मैंने रखी हैं, याद रखेंगे कि अशोका के धम्मा, तो धम्म महात्मा जो है वो कुछ एक स्पेशल ऑफिसर्स हुआ करते थे जो कि धम्म के मैसेज को स्प्रेड करते थे, ठीक है। और ये जो है अशोका के द्वारा अपॉइंट अपॉइंट किए जाते थे, ठीक है। और Ashoka's Dhamma did not involve worship of a god, भगवान की पूजा के लिए यहाँ पे जो अशोका के धम्मा था उसमें वहाँ पे कोई चीज़ें ऐसी वर्णित नहीं थी, ठीक है। Dhamma Mahatma went from place to place teaching people about Buddhism. तो बुद्धिज़्म के बारे में बताते थे जो धम्म महात्मा होते थे वो एक शहर से एक जगह से दूसरी जगह जाकर जो बुद्धिज़्म के बारे में जो है वो प्रचार प्रसार करते थे, बुद्धिज़्म के बारे में बताते थे। तो अशोका की जो धम्म है इनसे आपको ये सारे कुछ पॉइंट्स याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं फिलहाल के लिए हम, who were Rajukas during the period of Mauryan administrator. देखिए मौर्यन काल में ना बहुत सारे ऐसे जो ऑफिसर्स हैं, बहुत सारे इनके नाम हैं, सीता अध्यक्ष है ना, और बहुत सारे, और राजुकास, ऐसी कई सारे हैं। इनके कुछ सिक्सटीन सेवनटीन ऑफिसर्स हुआ करते थे, सेवन ऑफिसर्स, मंत्रिन, अमात्यास, और सबका अपना स्पेशल यहाँ पे काम हुआ करता था। तो ये जो है आपको याद रखना है कि उनमें क्या उनका काम हुआ करता था, क्या उनका नेचर हुआ करता था, ये यहाँ से पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें राजुकास की बात की गई है तो राजुकास जो है वो आपके प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेटर होते थे। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, याद रखना है आपको। आगे बढ़ते हैं हम फिलहाल के लिए अगला क्वेश्चन जो है वो आपका आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Ashoka mentioned Dhamma policy of state in which pillar of Ashoka? First, fifth, seventh या फिर सिक्स्थ। तो किस पिलर में अशोका ने जो है धम्म पॉलिसी ऑफ स्टेट को मेंशन किया है? तो यहाँ पे याद रखेंगे वो है आपका पिलर नंबर सिक्स में, ठीक है, पिलर नंबर सिक्स में। आगे बढ़ते हैं, Uzhavar also known as, Uzhavar हम किसको बोलते हैं? तो उझावर आपको याद रखना है land owner, slave, plugsman, head of household. Correct answer option C बनेगा, प्लग मैन को ध्यान रखेंगे, उझावर बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम, ग्रेट बाथ बहुत बड़ा सा स्नानागार आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? स्नानागार के साक्ष्य आपको किस इंदस वैली साइट में देखने को मिले थे? तो ये है आपका ऑप्शन ए मोहनजोदड़ो में, याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम फिलहाल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जियांट वाटर रिजर्वॉयर्स, ठीक है। देखो स्नानागार की बात आई तो हमने मोहनजोदड़ो लगाया, बट यहाँ पे आपका पूछा गया है जियांट, बहुत बड़ा सा वाटर रिजर्वॉयर्स की बात की गई है, ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? तो ये आपको देखने को मिलता है धोलावीरा में, ठीक है, धोलावीरा में। ऑप्शन ए और सी सेम हो गए, ध्यान रखेंगे Dholavira is the right answer जब भी आपसे पूछा जाएगा कि जियांट वाटर रिजर्वॉयर्स कहाँ पाए जाते हैं। नेक्स्ट पे हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा fire altars, dockyard, rice husk, ये आपको कहाँ पे देखने को मिलते हैं? देखिए फायर अल्टर्स और राइस हस्क से भले ही आप ना पहचान पाएँ, बट डॉक यार्ड से आप इस आंसर तक जा सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बार बार ये कराया और अगर आपने शिद्दत से, पूरी मेहनत से, पूरी ऑनेस्टी के साथ क्लासेस की हैं सारी, बहुत ईजिली आप आंसर कर पाओगे कि सर डॉक यार्ड तो आपने बताया था लोथल गुजरात में है, तो यहाँ पे ये चीज़ आपको याद रखनी है, इसका आंसर ऑप्शन डी बनेगा। लेकिन डॉक यार्ड के साथ आपको फायर अल्टर्स और राइस हस्क भी ध्यान रखना है। कभी कभी आपसे पूछ लेगा rice husk were found in, कभी कभी आपसे पूछ लेगा fire altars were found in, ठीक है। तो ये जो दो तीन चीज़ें हैं जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं लोथल से, तो ये मैंने तीनों ही चीज़ आपके सामने रख दी है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका रंगपुर इज इन, रंगपुर आपको यहाँ पे किस स्टेट में देखने को मिलता है? तो रंगपुर की अगर हम बात करें तो ये आपको ऑप्शन डी गुजरात में देखने को मिलता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हमने क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर रख रखा है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। सबसे पहले पैलियोलिथिक एज, फिर मेसोलिथिक एज, फिर नियोलिथिक एज, फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन, ये आपको जो है ध्यान रखना है, ठीक है। Chronological order Palaeolithic, Mesolithic, Neolithic, Harappan civilization का ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। पॉट ब्यूरियल प्रैक्टिस ये आपको किस जगह पे देखने को मिलती है, या पॉट ब्यूरियल प्रैक्टिस का साक्ष्य कहाँ से देखने को मिला था? आप कहोगे सर ये हमें सुरकोटडा से देखने को मिला था। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा। आगे बढ़ते हैं हम फिलहाल के लिए और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Which of the following is associated with the Jain Tirthankara Mahavira? इसमें से कौन सा वो एनिमल है जो कि जैन तीर्थंकर महावीरा से एसोसिएटेड है? तो लायन यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा। हम ऐसा क्वेश्चन पहले भी कर चुके हैं, ध्यान रखेंगे option D lion is the right answer. Next question पे चलते हैं। सांची स्तूपा आपको किस स्टेट में देखने को मिलता है? बिहार में, जम्मू कश्मीर में, कर्नाटका में या फिर मध्य प्रदेश में?
तो सांची स्तूपा आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे बनेगा। और हम आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, Buddha and Mahavira belonged to which one of the following Mahajanapadas. तो इसमें से कौन से महाजनपद से बुद्धा और महावीरा बिलोंग करते हैं? साथ ही आपको ये भी याद रखना है कि महाजनपद कितने हैं। इससे पहले मैंने आपको एक जो मॉडल पेपर करवाया था उसमें बताया था 16 है, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? बनेगा option C, that is Vajji. तो बुद्धा और महावीरा आपके कौन से महाजनपद से रिलेटेड है? वज्जी से, ओके। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये देखो, ये मॉडल पेपर तो आपको यहाँ पे मिल रहा है। ऐसे ही आप यूट्यूब पर अगर सर्च करोगे कि 24 by seven C zone space model papers, बहुत सारे मॉडल पेपर्स आपके सामने आ जाएंगे, तो उसको आप लगाइए, ठीक है। ये मत सोचिए 2021 के हैं, 22 के हैं या कब के हैं, उससे आपको नहीं मतलब। आपको मतलब है कंटेंट से, आपको मतलब है क्वेश्चन से। जो पैटर्न पूछा गया है वो पैटर्न हमने पकड़ के मॉडल पेपर में करवाया है। तो भाई छोड़ना नहीं है, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। अब भी अगर आप ना कर पाओ तो फिर आप, आप ही रिस्पॉन्सिबल होगे इन चीज़ों के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम। और ऐसे ही आपको जैसे कि मॉडल पेपर्स हैं वैसे ही आपको मैराथन क्लासेस मिलेंगी। तो इस कम समय में आप ये सब चीज़ें करिए, डेफिनेटली आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट, पॉजिटिव आउटपुट देखने को ज़रूर मिलेगा। फिलहाल के लिए हम अगर बात करें बोधिसत्वास किसी के कहा जाता था, तो बोधिसत्वास जो है वो आपको पर्सन हु अटेन्ड एनलाइटमेंट, ज्ञान की प्राप्ति जिसे हो गई उन्हें हम बोधिसत्वा कहते थे, ठीक है। और आप सभी को पता है कि बुद्धा जी को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया में, ठीक है। Buddha ji got enlightened at Bodh Gaya. Next question है आपका, which of the following Gandhi's struggles was related to industrial workers. इसमें से कौन सा वो स्ट्रगल या सत्याग्रह है जिसमें गांधी जी ने क्या किया था, इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए काम किया था, ठीक है। आप सभी को पता है अहमदाबाद मिल स्ट्राइक, ठीक है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर बन जाएगा, अहमदाबाद स्ट्रगल। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, in which of the Congress session the demand for Purna Swaraj started. Congress के कई सारे सेशन होते हैं, आपको ध्यान रखना है उन सभी सेशंस में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सेशंस हैं जहाँ पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं, तो वो सभी आपको आईएनसी के सेशंस को ध्यान रखना है। इसमें अगर हम बात करें कि पूर्ण स्वराज पूछा गया आपका किस सेशन में डिमांड हुई थी, तो ये था आपका Lahore session, option A Lahore session, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Hind Swaraj and my experiments with truth, ये तो आप सभी को पता होगा कि भाई किसकी बुक है ये, महात्मा गांधी की।
ठीक है, महात्मा गांधी जी की बुक है, याद रखना है, हिंद स्वराज और माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ। आगे बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है, after which of the following movement the non cooperation movement was withdrawn by Mahatma Gandhi. इसमें से कौन सी वो घटना या कौन सा वो आंदोलन हुआ जिसके द्वारा, जिसके बाद में जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट था वो वापस ले लिया गया? तो वो था आपका Chauri Chaura act. Option B यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा, ध्यान रखेंगे। ठीक है, इसमें से salt Satyagraha, Chauri Chaura, Rowlatt act, Dandi march, सभी का डेट आपको पता होना चाहिए, ईयर पता होना चाहिए, पूछ लिया जाता है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं हम, ये आपके सामने मैंने वो डेट्स ही रख दी हैं, जैसे कि जलियांवाला बाग आपसे पूछा जाता है तो उन्नीस सौ उन्नीस, नाइनटीन नाइनटीन का एक कांड है, चौरी चौरा 1922 का एक कांड है, गांधी इरविन पैक्ट 1931 में हुआ था, और लाहौर सेशन जो अभी हमने देखा पूर्ण स्वराज की डिमांड की गई थी 1929 में हुआ था, जे एल नेहरू यहाँ पे जो है I N C के उस समय प्रेसिडेंट थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। Vinoba Bhave was the first person to offer the individual satyagraha. Direct question आपसे पूछ लेगा कि who was the first person to offer the individual satyagraha, आप कहोगे विनोबा भावे। तो यहाँ पे ना क्वेश्चन में थोड़ी सी चालाकी कर दी एग्जामिनर ने कि कह दिया कि भाई फर्स्ट वाले जो हैं वो तो विनोबा भावे हैं, पर आप लोग ये बताओ कि सेकंड वाला कौन है। सेकंड वाला आपसे पूछ लिया है, तो ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, राजगोपालाचारी, के केलप्पन, पी कृष्ण पिल्लई। तो इसमें से आपका करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू, ध्यान रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। In which of the following round table conference Mahatma Gandhi takes part. तो महात्मा गांधी जी ने किस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्ट लिया था? तो ये था आपका सेकंड वाली। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, protest against the salt law led to the, तो protest against the salt law led to the option A Dandi march. Next question, subsidiary alliance system was devised by, तो ये लाया गया था लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। Option A is the right answer. Next है आपका, देखिए ये 1857 का रिवोल्ट में ना आपसे ये पूछ लिया जाता है कि लखनऊ के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था, कानपुर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था, बिहार के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था, और भी कई सारे स्टेट्स हैं, बट उसमें से जो चुनिंदा स्टेट्स हैं जिनकी आपको पता होनी चाहिए चीज़ें, वो मैंने आपके सामने रख दी है। लखनऊ का पूछेगा तो बेगम हज़रत महल, कानपुर का पूछेगा तो नाना साहिब, राव साहिब, तांतिया टोपे, अजीमुल्ला खान, बिहार का कुंवर सिंह और अमर सिंह, झांसी का रानी लक्ष्मीबाई। आप लोगों को बताना है कि दिल्ली के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था। कमेंट बॉक्स में आपका होमवर्क है ये, ठीक है। अभी तक मैंने आपको दो क्वेश्चन दिए हैं, मेरे को याद है, आपको भी याद होना चाहिए और आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि आप इस होमवर्क को सीरियसली उसको करें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, doctrine of lapse Lord Dalhousie के द्वारा लाया गया, ये तो आप सभी को पता है, लेकिन यहाँ पे पूछ लिया गया कि आपका डेट क्या है भाई, ईयर बताओ, ठीक है। तो एग्जामिनर ऐसे ही चालाकी करेगा। लॉर्ड डलहौजी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति कौन फॉलो करता है? लॉर्ड डलहौजी, ये तो सभी को पता है, बट डेट क्या है, यहाँ पे मार खा जाएंगे बहुत सारे स्टूडेंट्स। 1848 करेक्ट आंसर है, लेकिन जो पढ़ रहा है, लगातार मेहनत कर रहा है, वो किसी भी क्वेश्चन में मार नहीं खाएगा भाई, ठीक है। तो अभी भी टाइम है, अभी भी टाइम है, जितने भी 10-15 दिन बचे हुए हैं ना, झोंक दो अपने आप को। किस तरीके से पढ़ना है वो मैंने आपको बता दिया कि मैराथन क्लासेस, मॉडल पेपर्स, सारे की सारी जितनी लंबी लंबी क्लासेस हैं, रिवीजन हमने करवा रखा है कई बार, उसको आप करिए, ठीक है। और आप लोग कहेंगे तो फिर से एक बार रिवीजन करवा देंगे हम सारी क्लासेस का, जितने भी हमने पीछे करवाई हैं, वो भी आपके लिए पॉसिबल है। देखिए अवेलेबल आपके साथ सब कुछ है, तो बढ़िया से प्रिपरेशन करिए। हम चलते हैं आगे, कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the British general who defeated Tatya Tope and Rani of Jhansi in central India war. भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे हिसाब से तो। द ब्रिटिश जनरल जिन्होंने तात्या टोपे और रानी ऑफ झांसी, झांसी की रानी को हराया था, कौन था वो? वो था Hugh Rose. Option B correct answer बनेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा जो पूछ रहा है, पूछ रहा है कि hanged to death for attacking his officers in Barrackpore on twenty ninth March 1857। तो ट्वेंटी नाइन्थ मार्च 1857 को किसको फांसी पर लटकाया गया था? बिकॉज उन्होंने ऑफिसर्स पर हमला कर रहा था बैरकपुर में, तो वो थे आपके मंगल पांडे। ध्यान रखेंगे, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा। अगला क्वेश्चन है, for the development of which city the lottery committee was made to collect funds. किस सिटी के डेवलपमेंट के लिए लॉटरी कमेटी बनाई गई जिससे वो फंड्स इकट्ठा कर सके और सिटी का डेवलपमेंट हो सके? तो वो है आपका ऑप्शन सी कोलकाता, ठीक है, option C is the right answer. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, Lord Wellesley became the governor general. Answer देख लिया क्या? चलिए कोई नहीं। ऑप्शन सी ध्यान रखना है, 1798 में लॉर्ड वेलेजली गवर्नर जनरल बने थे। अगला क्वेश्चन है, where did British first set up trading post. तो ब्रिटिशर्स ने सबसे पहले ट्रेडिंग पोस्ट कहाँ पर बनाया था? बॉम्बे में, चेन्नई में, कोलकाता में या फिर सभी जगह? करेक्ट आंसर क्या होगा? सभी जगह, ऑल। बॉम्बे, चेन्नई, कोलकाता तीनों जगह ही पहला ट्रेडिंग पोस्ट खोला गया था, ध्यान रखना है। Option D all is the right answer, Bombay, Chennai and Kolkata, all, ठीक है, ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं, फर्स्ट सेंसस जो है आपको कब देखने को मिली था? फर्स्ट सर्वे ऑफ सेंसस आपको कब देखने को मिला था? सेंसस आप सभी को पता होना चाहिए कि 10 साल के गैप में भी होते हैं, ठीक है।
सो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे क्या बनेगा? ऑप्शन बी 1872 में, ठीक है। सो दैट्स इट, यही कुछ आपके टॉप 50 क्वेश्चंस मेरी साइड से थे, जो कि पूरी हिस्ट्री के निचोड़ मैंने कोशिश की है कि आपको हर वो क्वेश्चन करवाएँ जो कि यहाँ पे पूछे जाते हैं। इसी तरीके से आप हमारी जो मॉडल पेपर है उनको फॉलो अप कर सकते हो। कैसे फॉलो अप करना है वो मैंने बताया। मैराथन क्लासेस देखिए, पूरा पूरा कवर करिए। देखिए मेहनत करेंगे ना तो सफलता ज़रूर मिलेगी। क्या क्वेश्चंस आएँगे एग्जैक्टली तो वो किसी को नहीं पता, बट जो पैटर्न है, जो previous year questions हैं, पीछे जो हमने पिछले दो तीन सालों से तैयारी करवाई है उसमें किस तरीके से क्वेश्चंस देखने को मिले, वो सब एनालिसिस करके हमने आपको उस तरीके के क्वेश्चंस, इर्द गिर्द जो क्वेश्चंस बनते हैं, जहाँ से पॉसिबिलिटीज़ है, वो सभी क्वेश्चंस करवा रखे हैं। आप सभी को पता है कि GK is very much vast, but still हमने क्वेश्चंस जो करवाए हैं वो सरस्वती माता की दया से फंसे हैं, स्टूडेंट्स को देखने को मिला है, बट वही स्टूडेंट्स को देखने को मिला है जिन्होंने मेहनत की है, ठीक है। तो मेहनत करेंगे तो आपको सब कुछ ज़रूर से मिलेगा और आपका रिजल्ट भी जो है आप सभी को पता है कि यार मेहनत करोगे तो फल मिलेगा। ये सभी हमारे बूढ़े बड़े सभी लोग यही बोलते हैं, हमारे टीचर्स भी यही बोलते हैं, हमारे एल्डर्स भी यही बोलते हैं। तो बस मेहनत करो, ऊपर वाला आपको आपके हिस्से का ज़रूर देगा, बस ये ध्यान रखना, ठीक है। Ebook के बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, दोबारा बताने की ज़रूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप फॉलो अप कर सकते हो। सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपको पढ़ने में इंटरेस्ट है, अगर आपको हमारे एफर्ट्स दिख रहे हैं, अगर आपको सारी की सारी प्लेलिस्ट दिख रही है कि भाई इतनी सारी क्लासेस करवा रखी हैं डेडिकेटेडली हर एक सब्जेक्ट के लिए, तो डेफिनेटली आपको सब्सक्राइब करना चाहिए और फैमिली को सपोर्ट करना चाहिए। फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और बने रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। टेंशन नहीं लेना है, बस पढ़ना है, टाइम देना है, अपना सारा टाइम कंज्यूम करना है और पढ़ाई में लगाना है। जय हिंद, जय भारत।